हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वक्त दोस्तों आर्मी भर्ती पर एक बड़ी अपडेट मिल रही है जो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों, जो कंडीशन बना है नेपाल की गोरखा भर्ती में, वही कंडीशन बनाकर युवाओं की ये कोशिश है कि पुराने परीक्षा कंडक्ट कराया जाए, सरकार को थोड़ा दबाव में लाया जाए। पहले यहाँ पर देखिए, तीन नौ दो हज़ार बाईस का ये न्यूज़पेपर में आया हुआ इन्फॉर्मेशन है, दैनिक भास्कर के न्यूज़पेपर में आया हुआ है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, आज धार में अग्निवीर परीक्षा, खंडवा के युवा लेंगे हिस्सा, अग्निवीर बनने में दिलचस्पी कम। दोस्तों दिलचस्पी वहां पर भी कम हुआ था, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। जब अग्निपथ आर्मी भर्ती के लिए कैंडिडेट को बुलाया गया तो सेंटरों पर लोगों ने दिलचस्पी कम दिखाया था। पर देखिए लेटेस्ट खबर, रुझान कम, सेना में अग्निवीर के लिए दिलचस्पी की कमी को लेकर युवाओं में असमंजस की स्थिति। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिए, सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात, किस वजह से लोगों का रुझान कम है पुराने परीक्षा को लेकर। दोस्तों यहाँ पर रुझान कम है, आप लोग देख सकते हो दो हज़ार उन्नीस में जो भर्ती आई थी उसके रिगार्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बताया गया है। तो आप लोग पूरा देखिए इन्फॉर्मेशन आप लोगों से जुड़ी हुई। वीडियो को लाइक नहीं की हो तो दोस्तों लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। खंडवा जिले के युवाओं के लिए धार में शनिवार को अग्निवीर की परीक्षा होने जा रही है। तो आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप लोग अपने से बाकी इन्फॉर्मेशन रीड कर लीजिएगा। सबसे मेन मुद्दे की जो खबर आपसे जुड़ी बताई गई है, डायरेक्टली आप लोगों को मैं वो इन्फॉर्म कर दूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, पिछले सालों की तुलना में इस बार सेना भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले युवाओं की संख्या दो सौ पर सिमट गई। दोस्तों इसकी वजह क्या है आप लोग आगे देखिए। जबकि इससे पहले नवंबर दो हज़ार उन्नीस में उज्जैन में हुई सेना भर्ती की परीक्षा के लिए चार सौ बीस व मार्च दो हज़ार बीस में देवास में तीन सौ पचास युवा हुए थे शामिल। ट्रेनर ने बताया कि दिलचस्पी की कमी की वजह यही है कि युवाओं के बीच नौकरी को लेकर असमंजस है। कहने का मतलब है कि बहुत ज़्यादा असमंजस है इस भर्ती को लेकर। वहीं कोविड काल में दोस्तों बताया गया है परीक्षा न होने की वजह से कोविड काल के कारण यहाँ पर बताया गया है दोस्तों उम्र में दी गई छूट, यहाँ पर आप लोग अपने से रीड कर सकते हो। बाकी इन्फॉर्मेशन ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर यह बताया गया है कि पुराने परीक्षा जो आर्मी के पेंडिंग में है उसकी वजह से युवाओं में बहुत ज़्यादा कम दिलचस्पी है। पुराने अभ्यर्थियों को दिलचस्पी कम दिखाने की वजह से नए अभ्यर्थी भी डिमोटिवेट हुए और आप लोगों को पूरा चांसेज है कि सरकार पुनर्विचार करके ये खुशखबरी बहुत जल्दी दे कि कम से कम आर्मी की पुराने परीक्षाएं जो है उसको कंडक्ट कराएं। नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कीजिएगा कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, क्योंकि आपसे जुड़ी कोई भी अपडेट आएगी डेफिनेटली आप लोगों तक इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसके अलावा विपक्ष पार्टी भी लगातार दोस्तों साध रही है, जैसे ही दोस्तों कोई नई अपडेट आएगी, सरकार राहत भरी खबर कोई नोटिस जारी करेगा, आप लोगों को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, thank you, thank you.